आदर्श गाँव बनाने को लेकर नूरपुर ब्लॉक की सुलियाली पंचायत में नूरपुर विधायक राकेश पठानिया ने दो हरिजन बस्तियों में भूमि पूजन किया। इन बस्तियों को आदर्श बस्तियाँ बनाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा 20-20 लाख रुपए की राशि मंजूर की गई है, जिसकी पहली किश्त 10-10 लाख रुपए आ चुकी है और एक दो दिन के भीतर काम शुरू हो जाएगा। नूरपुर ब्लॉक की सुलियाली पंचायत में आदर्श गाँव बनने जा रही दो हरिजन बस्तियाँ देवभराड़ी, सराड़पुरा और लुहारपुरा में नूरपुर विधायक राकेश पठानिया ने भूमि पूजन किया। साथ में नूरपुर विधायक ने समाज कल्याण विभाग द्वारा दी गई सिलाई मशीनों को यहां नौ गरीब परिवारों की महिलाओं में वितरित किया। नूरपुर विधायक राकेश पठानिया ने कहा कि कुछ माह पहले उन्होंने केंद्र सरकार से इन हरिजन बस्तियों को आदर्श गाँव बनाने की मांग की थी। उन्होंने कहा कि उनकी मांग पूरी हुई है और इन बस्तियों को आदर्श गाँव बनाने की मंजूरी मिल गई है। उन्होंने कहा कि इन बस्तियों को आदर्श गाँव बनाने के लिए पहली किश्त भी आ गई है। उन्होंने कहा कि इस गाँव में एक पीने के पानी का टैंक भी बनकर तैयार हो गया है और उसे भी जल्द लोगों को समर्पित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि वे जल्द ही सुलियाली गाँव में एक एक करोड़ की लागत से अंबेडकर भवन का निर्माण करवाने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये निर्माण कार्य जल्द ही शुरू हो जाएगा। उन्होंने कहा कि क्षेत्र में जल्द ही 11 करोड़ रुपए की लागत से बनी सिंचाई परियोजना का भी शुभारंभ किया जाएगा।
तहत हमारे पास बीस लाख रुपए आया है, इसके लिए हमने मांग की थी। ये मैंने कुछ सात महीने पहले इसको डाला था और भारत सरकार से रिलीज़ होके आता है, पर क्योंकि कोविड की वजह से पिछले पाँच महीने से सारे पैसे रुके हुए तो अब ये पैसा रिलीज़ हो गया है, तो हम परसों इसका काम शुरू कर देंगे। इसमें आगे भी हम धनराशि और अप्लाई कर सकते हैं, वो हमें पैसे की कोई कमी नहीं आएगी। एक आदर्श गांव बनाने का एक स्वप्न इसका हम पूरा करने जा रहे हैं। दस लाख रुपए का एक बड़ा टैंक एक लाख दस लाख लीटर, एक लाख दस हज़ार लीटर का बना के दिया है, वो भी आज हमने शुरू कर दिया है और उसका आगे डिस्ट्रीब्यूशन हम अगले एक हफ्ते में कंप्लीट कर रहे हैं।
पंचायत उप प्रधान नरेश शर्मा ने कहा कि नूरपुर विधायक राकेश पठानिया के प्रयासों से इन हरिजन बस्तियों को आदर्श गाँव बनाया जा रहा है। इसके लिए उन्होंने केंद्र सरकार, हिमाचल सरकार और नूरपुर विधायक राकेश पठानिया का आभार व्यक्त किया।
ये सौभाग्य की बात है कि एक हरिजन बस्ती, गरीब बस्ती, यहाँ मैंने पीछे पिछले चार साढ़े चार वर्षों से यहाँ लगातार मैं देखता रहा। ऐसी स्थिति थी कि पाँव धरना भी मुश्किल था। आज प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, जो कि हमारे प्रिय प्रधानमंत्री हैं, आज गरीब की ओर देखा है और साथ ही साथ धन्यवाद करना चाहता हूँ अपनी हिमाचल सरकार का और धन्यवाद करना चाहता हूँ यहाँ के स्थानीय विधायक राकेश पठानिया जी का, जिन्होंने पूरी लगन के साथ ये पैसा अपनी सेंट्रल गवर्नमेंट से मंजूर करवा कर लोहार।